आर घो पूर्स जीजरी स्टाट कर रहें जैसों क्uis पज्वा संटैस्प गार्शें उस इस शहांते लले स्टाट करेंगी संटाइस पैले आप सबीन फूने के बांग हम वाले कलचर स्टार्ट करें가는 पेहलिए आप पहले तो ये बता दिजी कि किसने किसने ऐली क्लास की हुई है? कोई है ऐसा? कि अभी सबके लिए नहीं एली क्लास? ये सबसे पहली और इंट्रोडाक्टरी क्लास है, क्योंकि जिन लोगों ने पॉमालोजी कंप्लीट कर लिया होगा उनके लिए ये क्लास बहुत बेसिक है बहुत बेसिक है तो अब भी किसके लिए किसने किसने पहले ये क्लास के हुई है कोई है ऐसे लोग येस मैं ओके ठीक है तो आप लोगों का रिविजिन हो जाएगा जिन्नों पहले की हुई है ये क्लास है ना और बाकी लोगों के लिए जिन्नोंने नया आज जो हुए है उनके लिए नई क्लास होगी ठीक है तो सबसे पहले हम कोई भी चीज पढ़ते हैं क्योंकि सेकंड इस पता होने जरूरी है तो सबसे पहले हम होटी कल्चर शब्द से ही मतलब निकालेंगे है ना तो होटी कल्चर का क्या मतलब होता है वोट ड़ेज होटी कल्चर मीन जल्दी से बता दीजिए फिर हम फॉर्स लाइट पर बढ़ेंगे अरे कुछ तो बोल दीजिया होटी कल्चर तो कुछ भी आप खुद भी अंदाज लगाज़ा जिए तो की माम रां का फैरी कल्चर इन विच बीश्टी अगाइब फूट बढ़ेंगे है ना बलकुल उनका कल्टिवेशिन उनका प्रोड़क्शन और उसका मैनेजमेंट है ना यह तीनों ही चीज हम पढ़ते हैं और यह होटी कल्चर में सिर्फ होटी कल्चर के बात नहीं होटी कल्चर जब हम वर्ड यूज करेंगे तो हम बात करेंगे फ्रूट्स की भी हम बात करेंगे फ्लार के भी रैट और इसके बार जब यह फाइनली हम दूसरे क्रॉप पिरोट के लिए फ्लॉरी कल्चर फ्लार्स के लिए तो ऐसे कड़की स्पेशियलाईज्ट सब्सक्राइब के लिए अच्छाइं यह रहेगा आपका कोश का प्रौफामा एंड अप्रॉक्सिमेटली जितनी क्लास लगेंगी आपके पुरे कोश को कम्प्रीट करने में यह उस एक एक प्लान प्रप्रेजेंटेशन है तो जेंडरल होटे कलुट्छर रम कवर करेंगे ठीक है इसमें कौन-kौन से टॉपिक्स है आपके पास आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हुगे आपको ठीक है इसी तरह से ब्लान प्रपोगेशन पार्ट फेंप डिफ्रेंट प्लान करेंगे ठीक है इसके बाद हम आजाएंगे तो वो मॉलजी कवर करेंगे जो कि फॉर्स बाच के स्टूरेंट्स के लिए हो चुकी है पॉमॉलजी हम कम्प्लीट कर चुके हैं और इसके बाद वेजिटेबल स्पाइस और आपके जितनी भी मैजिसिनल प्लांट्स है फ्लॉरी की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो आप वहाँ पर भी इंफ्लमेशन यूज कर पाएं ठीक है किसी भी पीजी एंट्रेंस के अगर आप प्रेपैर कर रहे हैं तो आपके लिए फ्रूट्फूल हो फॉर्टी कल्चर पाट से चलिए कि तो अब हम आजाते हैं सबसे पहले होटी कल्चर की हिस्ट्री पे होटी कल्चर जो है यह यह सबसे पहले सबसे पहले इस शब्द एसा के यह शब्द तरह तरह के जो फल है या तरह तरह के क्रॉप्स हैं, वो उगाता था, ठीक है, अंदर बसे था कि साइंटिफिक नहीं थी, वो प्रोसेज अब जैसे-जैसे हम जादा समझदार हुएं, जादा पढ़ने लगें हैं ना, तरह तरह की जो विग्यान है, वो विक्सित हुए, तो तो वो चीज साइंटिफिक होती चलेगे पहले यह चीज़े होती थी बट साइंटिफिक नहीं ठीक है तो होटे कल्चर शब्द पहली बार ऐसा माना जाता है कि 17th century में इसका प्रयोग स्टार्ट हुआ था कहां पर यह जो आपको नाम दिख रहा है पीटर लॉरेंबर्ग ठीक है इन्होंने एक पीटर निकाली एक जर्नल समझते हैं सभी रोग जर्नल समझते हैं सभी रोग कौन बताएगा जर्नल क्या होती है जल्दी से बताएगे जर्नल क्या होती है किसी को बता है अच्छा इसमें और इसमें क्या अंतर है जल्दी बोले भई आप इंटराक्ट नहीं करेंगे तो क्लास का क्या ही मतलब है 63 पार्टिसिपेंट्स कुछे शो हो रहे हैं और एक भी बच्चा ने बोल रहा है अभी रीसेंट मूवी कौन सी देखी थी अरे यह तो बोल दीजे इसमें तो सोचना भी नहीं है सब ने प्राइम ले रखा है चलिए अभी अभी सब के रिप्लाय आ रहे हैं अब इसके अंतर बताईए जैनरल और जैनल का डिफरेंस जल्दी से बताईए जारणल मतलब कामन होते हैं, के जाइनरल मतलब मैगजी में बिल्कुल तो जो यह J-O-U-R-N-L होता हैं इस瞥ी PC जुँजली चुबिच की जाडते हैं इस स्मॉल मागजीन, सांटिफिक द्राइमृ उजुली, ठीक है वो किसी भी चीज़ के मागजीन हो सकती है ठीक है तो उसमें हम अपने रीसर्च जो है वो पब्लिश करते हैं आप में से सभी लोग किस मतलब ग्राजुइशन के बैच के पोस्ट ग्राजुइशन के बैच के है कर आ प्रकाश राजींदर रवी प्लीज माइक आफ कर लिज्यिए आप लोग अपने हां जी अकेला हो रूम में कोई दिक्कत नहीं ओके ओके ठीक है बट मेक शॉर की डिस्टर्बिंस नहीं आएगा है ना चलिए ओके तो दिस इस दे डिफरेंस तो 17th century में होर्टिकल्चर सबसे पहले पीटर लॉरेंबर्ग की एक ट्रिटस थी ठीक है जिसमें 1631 में ये वर्ड यूस किया हुआ दिखाई दिया था ठीक है इसके बाद बारे आती है कि ये जो है ये डिराइफ कहां से किया गया तो ये जो वर्ड है ये डिराइफ किया गया लाटन वर्ड ठीक है ध्यान देंगे लाटन वर्ड होट इस जिसका मतलब था गार्डन ठीक है गार्डन मतलब गार्डन सभी समझते है ना प्रॉपर येस मैं अच्छा इंडिया के दो प्रॉमिनेंट गार्डन का नाम बता दीजे कहां पर है अजी बॉट्निकल गार्डन लोटस गार्डन तो यह तो जैनरल हो गया कहां का बॉट्निकल गार्डन कॉलकाता का एंडियाराई का कहां की बात हो रही है जब भी आंसर देना ट्राइट वी स्पेसिफिक ठीक है ओके छले तो लाटन वर्ड हो टॉट्स जिसका मतलब है गार्डन और को लेविप यानिकी कल्टिवे तो कहने का मतलब ए गास ऑड़न के जो भी प्लांस है उनका कल्टिवेशन थीक है तो यह बहुत वीब thế यह है यह यह जो वर्ड का मतलब है यह वेग है जो वास्तम में जब इसमें हमने और भी एलेमेंस आड़ कर दिये होटिकल्चर की डेफिनिशन में तो वह क्या बन गया कि होटिकल्चर इस डिफाइन जिसमें है ना हम ऐसे प्लांट को कल्चर करते हैं जो की या तो फूड पर्पस के लिए या तो मेडिसिनल पर्पस के लिए या तो एस्थेटिक ग्राटिफिकेशन के लिए वाट ड़स इट मीन कौन बताएगा एस्थेटिक ग्राटिफिकेशन क्या होता है कि मैं ब्यूटिफिकेशन पर्पस बिल्कुल बिल्कुल जो आज पास की सराउंडिंग है उसको प्यूटिफाई करने के लिए है ना और उससे प्लेजर डिराइफ करने के लिए हमें पते हैं कि जब भी हम कोई अच्छी चीज देखते हैं वे फील गुड आपको पता है इस गुड हॉर्मोन तो यह सारी चीज़े जो आते हैं यह आते एस्थेटिक ग्राटिफिकेशन में राइट तो हर्टी कल्चर के देफिनिशन अभी क्लियर है यह मैं ठीक है तो आक्चली यहां पर इंटेंसली कल्चुर्ट प्लांट लिखा हुआ है यू किन अलसो आड ज वेजिटेबल्स फ्लार्स ठीक है यह सब इंटेंसली कल्चुर्ट प्लांट यूज बाइपीपल फॉर फूड मेंजिसनल परपस और एस्थेटिक ग्राटिफिकेशन अगर आप ऐसे भी लिखते तो इसमें भी आपके सारे क्रॉप्स कवर हो जाते हैं ठीक है एस्थेटिक अगर हम यह एस्थेटिक राटिफिकेशन की बात करें तो हम कौन से क्रॉप की बात कर रहे हैं इस अगर तो यह हो गई ब्रांच इस खॉटिकल्चर की राइट पुमालजी आपको अच्छा आपको इमेज से क्लियर होगा पुमालजी किसकी स्टडी हो गई जैधेब हो गई है लांसकेप पड़ें तो इसकी भी एक डफियूशन फटेंगे थीक है तो बेसी刃 लांसकेप यह होगा कर्ü medal कोई भी not only ornamental बहुत सारे foreign में आप देखेंगे कि gardens even vegetable garden भी बहुत सुंदर maintain करते हैं ठीक है तो depend करता है कि आप यह सारे horticultural crops है उनको use करके और aesthetic beauty जो आपका आसपास का environment है उसकी beautification करते है ठीक है तो that is landscape gardening चले आगे बढ़ते हैं branches की बात करते हैं तो इसमें जो देखें question के हिसाफ सेम देखते हैं कि competition centric क्या important है ठीक है तो देखें question जो पूछता है आपको वो usually यह पूछता है कि roots क्या है words के root पूछता है क्योंकि आपको उन्हें पता है कि आपको पता होगा कि अलेरी कल्चर के बात करें तो ठीक है बेसिक है knowledge इनको कि अलेरी कल्चर इस बाउट वेजटेवल homology is about fruits question यह usually पूछता है कि जो अलेरी कल्चर वर्ड है वो किस root से derived है मतलब जो इसका word derived हो है किस base से derived हो बेस वर्ड क्या है इसका ठीक है अब आपको option में यह देदेगा कि Latin ठीक है Hindi ठीक है Sanskrit English या both A and D ठीक है अब suppose करें कि आपने ध्यान से देखा हुआ है कि यह Latin से भी है Latin वर्ड कौन से है इसमें से ओलेरिस पहला वाला ठीक है ओलेरिस जिसका मतलब होता है pot herb ठीक है pot herb और दूसरा वर्ड है जो culture that is English in origin जिसका मतलब होता है to cultivate ठीक है तो इन दोनों वर्ड में आधा Latin है आधा English है तो you have to know कि दोनों ही words है यहां पर ना सिर्फ Latin है ना सिर्फ English है ठीक है clear है यह बात नहीं चाहेगी तो confused मत होएगा homology की बात करते है अगें यह word यह question बहुत बार पूछा है यह question बहुत बार पूछ चुका है इसमें आपको option दे देता है Latin Greek बोथ A and B और एक word आपको दे देगा English यह कोई और वर्ड रोमन दे देगा sorry English भी नहीं देगा तो याद रखिएगा पूमम वर्ड का मतलब है fruits यानि फल जो की derive है किससे Latin से और logi यह logi यह किससे science से ठीक है that is Greek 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 in origin logic का मतलब हो गया science ठीक है तो it is again science of production and cultivation of fruit crops hold out नहीं है तो यह भी आप अच्छे से आद रखेंगे कि Pomology है Latin plus Greek और ओलरी कल्चर क्या है Latin plus English ठीक है अच्छा बहुत लोगों का माई कौन है क्या मैं बहुत सरवा जा रहे हैं अच्छा हां जी हां जी बूलिए मैं अगर एक option आए तो Latin Greek या ऐसे आए तो Latin और Greek बस आता है ना तो आप challenge कर सकते question ठीक है आप सीधे से आपको option बाद में देगा कि आप challenge कर सकते है because if Latin और Greek ही दिया है आपको बोध हैं भी नहीं दिया है सिर्फ Latin Greek दिया है तो आप अगर कोई एक भी टिक करेंगे ना तो उन्हें consider करना पड़ेगा क्योंकि यह books में दिया हुआ है कि Latin और Greek दोनों वर्ड से यह derive है तो आप उसको प्रूफ भी कर सकते हैं ठीक है यहां पर क्या है यहां पर क्या है वोइस नहीं आ रही है किसी को वोइस नहीं आ रही है क्या आरे है आरे हिए रहे हैं ओके फितیश आप अपने साइड पे प्रीज एक बारी नेटवोक चेक करेंगा में भी नेटवोक का इश्यों थीक है थे चैने Shocker की बात करते है तो फ्लॉॉरी कल्चर ये पहला वोर्ड है लाटिन फ्लॉरिस ज मतलब है और जो कल्चर वोर्ड है यह है इंग्लिष सेम है अलर एक चीज और है यह जो है ना कल्चर अक्शली यह भी कहीन कहीं लाटिंस से ही डिराइट है ठीक है क्योंकि यह वर्ड कल्चिर रास से आ जाता है बट हर जगे सर्च करने पर यही मिला इवन बुक्स में भी कि यह लैटिन प्लस इंग्लिश है इसलिए मैंने आपका लैटिन प्लस इंग्लिश लिखा है ठीक है It is science of flower production कोई डाउट नहीं है Landscaping पर आजाते है Landscape gardening जब अभी हम पढ़ेंगे तो हम detail में पढ़ेंगे और हम कोशिश करेंगे कि हम identification के साथ पढ़ें मैं रोज कोशिश करूँगी कि आपको 5 plants लेके आऊ ठीक है 5 plants and you have to identify that कि यह plant है क्या ठीक है और उसके बारे में details आप देंगे basis of classes जो भी हमने class की होगी उसके basis ठीक है तो चलिए Landscape gardening की बात करते है तो what is it It is the art of beautifying a piece of land as it appears to the eye and landscape gardening is the art of beautifying a piece of land using क्या-क्या Garden design method and plant material ठीक है clear है यह बात इसमें कोई doubt नहीं है न basically आपको एक land का piece दे दिया गया है इसको आपको कोई भी plant material यूज़ करके है न plant material यूज़ करके designing करके properly scientifically beautify करना है जो कि आपको देखने में अच्छा लगे ठीक है clear है यह बार I please know ठीक है okay यह किसने screen बिलकुल रंग दिये यह ना प्लीज मेक शॉर कि यह सब दिक्कत हो जाती है ना चलिए if possible please clear कर लिजे क्योंकि मेरे तरफ से clear नहीं होगा ठीक है क्योंकि कुछ कुछ चीज़े दिखेंगे नहीं फिर आपको अगर कहीं important point है importance पढ़ लेते है कोई डाउटी चले importance आपसे start करते है आप क्या समझते हैं कि horticulture कैसे important है आपके लिए यह इविन हमारे country के लिए how is it important highest food producing country कौन सी है वर्ल्ड में कौन बताएगा जाइन चाइन चाइन उसके बाद कौन है इंडिया मैं इंडिया मैं इंडिया इंडिया यह question भी बार यह आच चुका है चलिए तो importance स्टार्ट करते हैं एक-एक importance अब बताएंगे कौन सबसे पहले बोलेगा स्क्रीन पर जो लिखा वो नहीं बोला है आप क्या समझते हैं वो बोलना है क्या करते मतलब इंकम जर्रेशन इंकम जर्रेशन वेरी गुड पर क्यापिटा इंकम जर्रेशन के जो capability horticulture के पास है वो capability एग्रीकलचर के पास लिए ऐसा क्यों वाइए इसको मार्केट में में ले जाके तुरां बेस चकते हैं अब पैसा थुरां प्रोड़क्स रहता है तो पैसा जलदी मिल जाता है इसको मार्केट में टाइम लगता है एग्रीकलचर प्रोड़क्स करसे को का venir कर सकते हैं बिलकुल पैरी नियल होता है बिलकुल वेरी गुड तो क्या होता है कि अगर एक बार इसे लगाया कोई गार्डन या कोई आपने बागी की जरूरत हो कि आपको बार-बार प्लांट नहीं लगाना है दूसरा जैसा कि सब में बताया कि हम इसे प्रिजर्व कर सकते हैं तो क्या हो जब तक यह आपको ताजा था तब तक तो आप इसे बेच पा रहे थे तुरंत आपको जो है इंकम मिल रही थी है ना कैश्ट्रॉप जैसे आप बोल रहे हैं ठीक है इसके बाद आप इसे सुखा किया तो राय कर सकते हैं आज पिकल सेंट कर सकते हैं एसमोरभा कुछ भी है आप कैंडी परिपैर कर सकते तो प्रोसेसिंग कर सकते तो अगें यह आपको एक्सेंड़ेट पीरेट तक जो है, इनकम देता है ठीक है, साथ ही साथ, आपको पता है कि इसमें जो operations होते हैं, horticulture operations बहुत सारे होते हैं, है न, और बहुत ही, agriculture के किसका mic on है, mic off कर ज Давy, please, please, please it's a request आप लोग, please, बात को समझें, जिसका mic on है और दिक्कत कर रहा है है ना तो वो प्लीज माइक आफ कर लीजिए रिदम तूट जाता है ठीक है तो ये सारी चीज़े employment generation में मदद करती है क्यों क्योंकि बहुत सारे specified operations horticulture के लिए ही होते है agriculture में इतना आपको management नहीं करना होता है है ना क्योंकि आपको ध्यान देना कि कीड़े नहीं लग रहे हैं आपको spraying प्रॉपर करनी और अलग-अलग stages पे spraying दरनी है ठीक है तो बहुत जादा बहुत जादा टाइम के लिए labor चलिए labor intensive है तो उस हिसाब से भी employment generation में मदद करता है ठीक है income generation कैसे करता है आप सभी इने बात किया है कि हाई वैली प्रॉप होते हैं यह जो हमारी grain प्रॉप होते हैं है उसके comparison में यह जादा रिटर्न देते हैं ठीक है और क्या हो सकता है चलिए दो तो बता दिया और क्या हो सकता है यह जादा हुआ है अब एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट वैल्यव बिलकुल एक्सपोर्ट वैल्यव तो खैर आप अच्छा हाइस्ट एक्सपोर्टिंग क्या चीज़ एंडिया से इस प्रोडूस बासमती राइस लंबे समय प्रोडक्शन ले सकते हैं यह बात हो गई है एक्सपोर्ट वैल्यू है बिल्कुल एक्सपोर्ट वैली जैसे की म्यांगो की बात आप कर रहे हैं तो कौन से especially mangoes जो है वो एक्सपोर्ट किया जाते है इंडिया से अलफांसो उसके लावा अलफांसो में तो बैन लगा हुआ है क्या मैं हट चुका है बैन लगा था बिलकुल लगा था और अभी हट चुका है depending upon the region Japan के लिए हट चुका है Japan के लिए I have the information Japan के लिए अलफांसो से बैन हटा है चार से पांच साल बाद हाँ मैं किस रीजन से लगा था देखिए पहला सबसे बड़ा रीजन यही था कि फ्रूट फ्लाय आपको पता है यह कॉरिंटीन पेस्ट है है ना तो क्या है कि जपान में फ्रूट एक्सपोर्ट करने के लिए एक स्पेशल ट्रीप्मेंट होता है वाट इस इट पोर्स रहाट एर में ओंसा पोर्स रहाट एर इंक हार बिल्कुल अचली अभी पोस्ट हावस्ट की बात करेंगे तो यह भी बात करेंगे कि अलग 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 जगा पर तो फ्रूट फ्लाई का इंफेस्टेशन शायद बहुत सारे लॉट में से किसी एक लॉट में दिग गया था और उन्होंने पूरा कंसाइमेंट जो था वो रिजेक्ट कर दिया ठीक है और बहुत सारे फ्रूट जैसे की ग्रेप्स में शायद किसी-किसी फ्रूट में फॉर पेस्टिसाइड दो ही चीज़े ग्रेप में भी बहुत लंबे समय के लिए एक्सपोर्ट बैन हो गया था क्योंकि आपको बता है कि ग्रेप की प्रोड़क्टिविटी इंडिया में सबसे जादा है और जो फॉरेन है व ये फॉरेन है उसमें पेस्टिसाइड कंटेंड जो है पेस्टिसाइड कंटेंड इसके भी में आपको पूरी स्लाइड दिखाऊंग गिद ओल्डी लटिफिस्से इंफ抹ए है तो यह जो पेस्टिसाइड कंटेंड है ये बहुत ज्यादा पाया गया थblind और इसलिए भी य इसको include किया जा रहा है gap what is gap यह देखिया हम दूसरी जगह पहुँच जाएंगे discuss करते करते what is gap किसी को कुछ information है no ma'am it is called good agriculture practices ठीक है good agriculture practices तो हम usually जो export oriented fruit crops है उनमें gap के according इसके एक set norm है इंडिया में इसका headquarter भी है तो इसके according हम जो भी cultivation है वो करते हैं gap certified vegetables या gap certified fruits होते हैं ठीक है कहा है इसका headquarter है डेली ठीक है तो अब बात करते हैं religious and हाँ इसके लावा आपने बुला दो आपने बताया थे जल्दी अब बता जीजे बागे के nutrient value nutrient value बिल्कुल इसकी जो nutrient value per 100 gram nutrient value है वो जो आपके grains होते हैं उसके comparison में जाद है grains are usually carb rich है ना यह तो कुछ डाले होंगी देया protein rich but यहां पर आपको सबसे important जो की protective nutrient जिसे बोलते हैं vitamins or minerals इनको क्या बोलते हैं protective nutrient protective food तो यह आपको बहुत आयत में मिलता है like in excessive quantity ठीक है आपको vitamins vitamin C सबस्यादा किसमें होता है Barbados उसके बाद आवला आवला क्योंकि इंडिया में Barbados cherry नहीं मिलेगी ना इंडिया में आमला मिलेगा तो that is Barbados our Barbados cherry ठीक है चले इसके अलावा काजू में हाँ ठीक है काजू को क्या बोलते है cashew nut cashew nut तो बोलते है इसकी क्या खासियत है it is a zero cholesterol nut अच्छा हाँ zero cholesterol nut zero cholesterol nut cashew nut ठीक है इसकी एक कौन सी बड़ी famous variety हमने पड़ी थी किसी को याद है देखो ये चीज़े बड़ी याद रहती है हां जी cricket ball भी है क्या कौन सी कौन सी cricket ball एक वाराइटी थी में काजी बड़ी और क्रिकेट बॉल आक्चली काजू की रिस्पेक्ट में नी सबोटा की रिस्पेक्ट में है सबोटा है न सबोटा में cricket ball हमने पड़ा था ओवल याद करिए एक रॉस भी पड़ा था PKM 1 क्रिकेट बॉल कुछ ऐसा पड़ा था हमने क्रॉस फॉस ठीक है एनिवेज अभी हमाई साथ नए स्टूडेंज भी है तो लेट्स डिसकस अभी हम इस पर आ जाते है ठीक है तो दो इसके बाद करते हैं तो आप देख सकते कि अपनी कंट्री में भी अगर आप टमेटो केचप बना रहे हैं किसान आप देख रहे हैं बहुत सारी MNC जिन्हों अब इसके बाद बात करते हैं रिलीजिज अंड सेक्रड वाल्यू तो यह तो आप सब्सक्राइब को पता होगा आप बच्पन से देखते हुए बड़े हुए होंगे कि कुछ जैसे कि बेल है बनाना है है ना मैंगोस्टीन हो गया यह मैंगोस्टीन का साउथ में है रिलिजिजिस सिग्निफिकेंस ठीक है तो यह सारी जो वाल्यूस है यह सारे जो प्लांट है इनका क्या होता है है religion religion से related होते है people हो गया है ना बर्गद हो गया आप सभी को पता है कि हर एक पेड से कोई festival related है और लोगों के लिए इनकी बहुत sentimental value होती है ठीक है वरना आपने देखा होगा चिपकों अंदोलोन और इतने सारे जो moments start with that is just because of sentimental value of these plants ठीक है food value की बात होई चुकी है है ना क्योंकि हां मैंगो स्टीन मैंगो ही है कि कुछ नए मैंगो स्टीन बिलकुल अलग fruit है कल मैं आपको इसकी फोटो दिखाते है ठीक है अब बात कहते है food value की तो food value की बात और nutritional security दोनों interlinked है obviously यह जो हम normal खाना खाते है उससे ज़्यादा nutritional होता है और इसलिए यह जो भी हम प्लेट में हमारे खाना होता है इसको यह और भी ज्यादा balanced बनाता है ठीक है an apple a day keeps a doctor away आप सभी ने सुना ही होगा अब यह बात हो रही है जो आपकी details है ठीक है production details है इसमें ज्यादा कुछ जो कुछ prominent चीज़ है वो हमें याद रखती है ठीक है सबसे पहले तो बात होगी total horticulture production ठीक है कितना है 29.86 million ton ठीक है ठीक है 329.86 million ton ठीक है अब इसकी बात बार आते हैं इस horticulture में तो सारी चीज़ें involved है ठीक है 32.76 million ton ठीक है 102.76 इतना याद रखेंगे तो भी काम चलेगा बट कभी कभी question tough करने के लिए वो decimal के बाद के point change कर देता है ऐसा भी होता है ठीक है कुछ papers में but usually नहीं करते हैं तो आप अगर शुरू के तीन आपको याद है तो आप टिक कर लेंगे ठीक है total vegetable production कितना है इतना इस तो इससे आप क्या समझ रहे है इंडिया में fruit का production जादा है या vegetable का vegetable की production जो है इंडिया में fruits के comparison में जादा है ठीक है इसके बाद बात करते है टोटल plantation crop production it is कितना 16.60 million ton और इसमें भी जो coconut है major portion जो है plantation का वो आता है coconut का मतलब इसमें लगबग समझ के रखे कि 14 point something के around ठीक है 14 सबोसकर 14 million ton ठीक है 14 million ton जो है वो तो coconut का ही production है बाकी का जो दो बच्रा है वो है बाकी के जो भी plantation crops है ठीक है ओके तो टोटल plantation crop production 16.60 million ton spices में आ जाते हैं तो इट इस around 10.4 million ton जो कि obviously पिछले साल के comparison में 3.93 percent increase है ठीक है अब spices में यह जो production 10.4 चार का आ रहा है यह किस से किस से मतलब कौन सी spices तो major contributed है dried cheese red dried cheese ठीक है इसके बाद cardamom coriander garlic ठीक है यह जो है यह major spices है चार जो आपको दिख रहे है okay जब हम spices पढ़ेंगे तो हम इन्हें भी detail में पढ़ेंगे okay अजी बुलिए यह plantation crop को किस अच्छेंज यह हाई return value यह round ले सकते हैं ठीक है इस आर काइंड ऑफ कैश्ट्रॉप्स ओली ठीक है यह अच्छी प्लांटेश्ट उप्सक्टा है यह आजी हाँ नहीं कंज्यूम कंज्यूम करता है डिपेंड करता है कि आप डारेक्ट कंज्यूम कर सकते की नहीं कर सकते तो कोनिया वॉतर का सकते हैं स्चिटि कि अप यह ए कि मातलब यहाव तो पूर सब्सक्राइब UP कंज्यूम कर सकते कुछ प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी उसके बाद ही आप उसे कंज्यूम कर सकते हैं तो इट जो आपके पास यह स्टाइट्स है इसको बिलकुल आप अपडेटि रखने की कोशिश करेगा प्याइबी की साइट पर जाएगा प्याइबी की साइट पर हमेशा अगर कोई अपडेट होता है प्रोडक्शन से रिलेटेट तो वह वहां पर आ जाता है ठीक है तो आप एज़ पीडियेफ उसे डाउनलोड कर सकते हैं चलिए मेजर प प्रदेश कि ओके यह इसके पेहले बाद को अंध्राय महराष्ट ठीक है अभी के लिए उगया आन्धर प्रदेश सेकेंड इस उत्तर प्रदेश स्थाड़ाश्ट्र। ठीक है आपको उत्तरप्रदेश और महाराष्टरा में देखी जादा डिफ्रेंस नहीं दिख रहा होगा इट इस 11 और 12 परसंट डोल्मूस से ठीक है यह जो 20 परसंट है यह लिखा अदर्स तो अब आप यह सोचे इंडिया में जितने भी स्टेट्स हैं उसमें से उपर तो कितने ही कवर उपाय ना एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौट दस इसके अलावा जो बचे हुए स्टेट्स है वो सारे उनका मिला के प्रोड़क्शन है और यह सारे जो स्टेट्स हैं का इंडिविजूल प्रोड़क्शन है तो ऑविसली फर्स्ट क्या होगा आंद्रा और सेकिंड उत्र प् महराष्ट्रा मैंने ध्यार नहीं दिया क्योंकि ओर्डर में था ना बिल्कुल बिल्कुल सेकेंड इस महराष्ट्रा ठीक है यह लेजिंड जो है यह टेक्निकल फॉल्ट है यहां पर यूपी होगा और यहां पर महराष्ट्रा होगा थांक्यू थांक्यू ठीक है इसके पहले वाले में महराश्ट्रा वस फॉर्स देखो महराश्ट्रा और आंध्रा में अल्मोस्ट कट्ट्रोट मतब चलता रहता है इसके पहले का जो मुझे लगता है जो रिलीज्ड प्रॉपर 1718 का जो पूरा उनका 300 पेज का होटी कल्चर का स्टाट्स है उसमें I guess I'm not sure but इट वज महराश्ट्रा और उसके पहले जो बुक्स में लिखा है पुरानी बुक्स में वह भी महराश्ट्रा लिखाव है बट अभी का जो अब बारी में इसको अभी आच्छली इनका ना बुलेटन रिलीज नहीं होए पहले वाले तक बुले जो 1718 का बिलिटन है वही रि बट क्योंकि मेरे पास अभी लेटस एक एडवान से स्टेमिट था तो मैंने सुचा मैं लेटस इन फिर्मेशन वो लेकिया ठीक है अब बात करते मेजर वेजिटेबल तो मेजर वेजिटेबल प्रोडूजिंग कौन कौन से हैं कौन कौन से उत्तरप्रदेश इन दोनों का कट्रोटे दोनों में पंद्रा लिखा आप देख सकते हैं ठीक है बट स्टिल वेस्ट बेंगॉल को फर्स दिया है इसका मुझे जादा इग्जाक क्राइटीरिया सर्च करना पड़ेगा बट इस वेस्ट बेंगॉल इस ओवर ओल क्योंकि यह में भी वेस्ट बेंगॉल टॉप करता है है ना वेजटेविल की प्रोड़क्टिविटी में तो दाट इस वाइब वेस्ट बेंगॉल को उपर रखा है एं देन उत्तरप्रदेश ठीक है इसके बाद है मध्यप्रदेश तीसरे नंबर पे तो मेजर वेजटेबल कहां पर है वारनसी बिल्कुल वाट इस इस पूरा नाम क्या है वेजटेबल रिसर्च वेरी गुड अर्शी पॉमग्रिनेट कहां पर सोलापूर में अब इस सोलन इमांचल किसी ने बोला अब यह बताओ सोलन इमांचल में क्या है पूरा पूरा नाम बोले सीपी सी आ रहे है ना सेंट्रल पोटेटो रिसर्च इंस्टिटूट जब हम होटी कल्चर की बात करें तो हमने सारा जो उपर डेटा पढ़ा था वह हमने क्लब अप कर लिया है तो मेजर होटी कल्चर में जो टॉप करने वाली कंट्री है सरी कंट्री बोले युट इस तेट है उत्तर प्रदेश फरस्त है ठीक है इसके बाद है वेस्ड बेंगौल और उसके बाद है मध्य प्रदेश ठीक है मद्यप्रदेश I think I still doubt कि ये पता नहीं थर्ड में कैसे आ गया बट ठीक है उत्तरप्रदेश West Bengal मद्यप्रदेश का मैं फिर भी एक बारी clear करूँ ओके क्योंकि यहां पर आंधरा होना चाहिए मेरे साथ से बट मेभी क्योंकि टोटल होटी कल्चर लिया है तो कुछ कुछ चीजे मद्यप्रदेश में भी जादा प्रोडियूज होती है तो इस हवाले से शायद थर्ड होगा है ठीक है तो उत्रप्रदेश एंड वेस्ट बेंगॉल फॉर्स और सेकिंड यूजिली थर्ड पर नहीं प आंध्रा में फ्रूट है 17 ठीक है उसके बाद उत्रप्रदेश में सारी महराष्ट्र में 12 परसेंड भी पूछ सकता है मैं यूजिली तो नहीं पूछता है एक बारी मुझे लगता नेट में कभी पूछा था नेट में शायद मुझे लगता दो साल पहले जो नेट हुआ थ तो यह हो गए major horribal producing states अब बात कर लेते हैं कुछ prominent institutes की ठीक है कुछ prominent institutes से बात कर लेते हैं तो central institute of होटिकल्ट्र ठीक है यह कहां पर है मैंदी जिफिमा नागलेंड में इंस्टिट्टूट और रिसर्च ठीक है यह कहां पर है यह तो याद होगा आप लोगों को यह तो यह कब इस्टाब्लिश हुआ था नाइन्टीन सिक्स्टी सेवन सब्सक्राइब इसके बात बात आती इन्बी पीज्यार यह थो न्यू डेली में यह आयाराय के अंदर है ठीक है इस इसन न्यू डेली नाशनल ब्रॉट ओफ प्लांट जैनेटिक रिसोर्स स्थिक्ए यह सेंटर एक्स्रा गया इडिज रिसोर् एन बी पीज़ियर के बाद बात करते हैं तीन डिखे क्या है रीजिन वाइस तीन सेंस्टिटूट होटी कजर के बनाए गया जो गरम जगह पे एरिट के लिए बनाया गया डाट इसन जोधपूर जिसको काजरी बोलते हैं यानि सेंट्रल एरिट जोन रिसेर्च टंपरेट मैं मैं थी बिल्कुल बी कॉंफिडेंट टेमपरेट प्याति ठीक है तो यह हो गया टेमपरेट होटी कल्चर ठीक है जो कि है श्री नगर जम्मू कश्मी ऐसे ही सब ट्रॉपिकल जो है अब आप पूचेंगे कि ट्रॉपिकल के लिए है क्या कुछ अलग से तो अब कि लिए यूजेली नहींस् genommen है श्रोपिकल के लिए सब ट्रॉपिकल के लिए कहां पर लग्नाव में था इस ओत्र प्रदेश तीक यह यह पहले वर इसकी पीचे भी इस्ट्री स्याया जो आज हम देखते लगजे प्रदेश पर्डव वोजट मतलब सबसे पहले व्या यह बाद में इसे धीरे धीरे करते करते अब यह सेंट्रल इस्टिटूट अफ सब्रॉपिकल और चलिए आप कुछ मिनिस्ट्री जो बोर्ट की बात करते हैं क्योंकि यह कंफ्यूजिंग है इसलिए क्वेशन आते हैं तो टी बोर्ट टी बोर्ट जो है वो कहां पर है कॉलकाता में है वेस्ट बेंगॉल में ठीक है और टी जो है यह मिनिस्ट्री ऑफ एग्रिकल्चर के अंडर में नहीं आती है तो आप यहां पर देखने तीन है इसे पढ़ते हैं बट यह एग्रिकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर नहीं आता है यह आता है कॉमर्स इंडस्ट्री के अंदर ठीक है बोर्ट क्लियर ने टी कहां पर है यूजिली नौर्थीस में टी जादा असम में टी जादा प्रिदियूस होती है तो उसी बेंट में कहीं ह होगा तो इतने स्कॉलकाता वेस्ट बेंगोर ठीक है और कॉफी जो है दाजलिंग टी का नाम सुना है सबने यह समय है तो दाजलिंग इस बॉडरिंग यह जो एरिया है अच्छा वहां पर एक फ्रूप क्रॉप भी नौर्थीस्ट में बड़ा प्रॉमिनेंट है कौन सा है कौन सा है जल्दी से बोल दीजें भाई बोलिये कुछ आप तो बिल्कुल मौन हो गया मौन रत सेब होता है बट सेब तो आप सभी को पता है कहां की सेब फेमस है इंडिया में कश्मीर कश्मीर में जो सेब का रंग आता है याट इस वेरी प्रॉमिन जो डिलिश्यस आपल ग्रों के जाते है इस ब्राइट ब्लॉड रेड इन कलर कलर डिल्प्मेंट बहुत अच्छा होता है इल्टिट्वीट के कारम ही यह यह जो आप जल्दी से बताचे इस सिर्ट्रस का ओरिजिन है बहुत सारी सित्रस पीशीज जिसका ओरिजिन और आपको पता होगा कि सिट्रस का एक इसके अलावा एक और है पाइनापिल यह दोनों ही बहुत प्रॉमिनेंटली ग्रोग करते हैं पाइनापिल तो आपको वहां पर दस रुपए के मिल जाएंगे ठीक है तो बहुत-बहुत सस्ते होते हैं पाइनापिल स्पेशली सिलुगुरी वाला जो बेल्ट है यहां पर पाइनापिल की कल्टिवेशन बहुत ज्यादा होती है मतलब यह पूरा जो एट जॉइनिंग एरिया है ठीक है खेर यह आपकी आउट अफ दुबॉक्स इंफरमेशन है नॉट इंपॉर्टन अभी के लिए बात करते हैं देखिए दो प्लांटेशन क्रॉप आपने देखा मिनिस्ट्री ओफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में आ गया इसके अलावा कोको नट यह प्लांटेशन होते हुए भी अग्रिकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर आता है और कोको ने डिवलक्मेंट बोर्ड इसंट केरला कोची केरला ठीक है नैशनल होटी कल्चरिल बोर्ड यह तो आपको रटा होना चाहिए जिस तरस आपको रटा होना चाहिए इंडियन इंस्ट्यूट ऑफ होटी कल्चर रीसर्च आई एचार ठीक है आई एचार की कब पड़ी हमने स्टैबलिश्मेंट डेट डेटीच जिस तर्फ हैं अम नच्वी की बताएगा कौन है ए एन्च्बी की स्टैबलिश्मेंट डेर नाइनटीनएटी फूर ठीक है एएएएएएएए एटीफे नच्पी भी आता है अग्री कल्चूर मिनिस्टिर के अंदर और नाशनल बीबोर्ड जो आता है ये भी आता है Ministry of Agriculture के अंडर it is in New Delhi ठीक है NHB is गुरगाओं हर्याना एपीडा ये तो आप सभी को रटा होगा है ना it is under Ministry of Commerce and Industry again तो जो जितने भी plantation crop आप देख रहे हैं उसमें से सिर्फ एक है that is coconut which is an exception और जो आता है Agriculture Ministry के अंडर ठीक है बाकी जो आपकी plantation crop usually आप देख रहे हैं जैसे tea, coffee, spice और इवन इपेडा ये आते Commerce and Industry के अंडर ठीक है मैम इसमें डिफ्रेंस है क्या जो Ministry for Agriculture और Commerce है बिलकुल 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 अलग है देखे Commerce and Industry यूजिली जो है ये आपको actually कह सकते है Commerce oriented या ऐसे plant जिसका industrial कह सकते है application बहुत ज़ाद है या सिर्फ industrial application है जैसे कि हम बात कर रहे थे कि coconut तो फिर भी आप नारियल पानी भी बेच सकते है इसका ठीक है नारियल आप यूज कर रहे है नॉर्मल ठीक है सुखा के तो ये सारी चीज़े इसमें भी ऐसा नहीं कि processing industry नहीं है बट टी और कॉफी जो ये strictly क्या होती है commercial होती है तो that is why commerce and industry के अंदर बे आती है ठीक है और APDA जो है ये तो exclusively it is to handle क्या export and import of agricultural product ये processed product तो इसे लिए commerce and industry के अंदर आता है ठीक है कोची और कोची और कोची अच्छी ये दोनों ही वर्ड एक ही जगह के लिए थे जस्ट लाइक कौन सा वर्ड है कालीकट अभी के लिए कालीकट कौन सा है there was a word called कालीकट and then there was a word called पुलीकट अलग अलग है माम दोनों अलग अलग है पुलीकट इस लेक ना कहां पर है एक्जेट पता नहीं है माम लेक पुलीकट चलिए कल का आपका जेनरल नॉलज़ का पुलीकट आपको पते है воз Pres 후 फोलीकट आपको पते है तो कोची और कोचीन है यह दोनों ही सेम ही है ठीक है येश माम चलिए कल दूर के लाएंगे लेक पुलिककट कहां पर है ठीक है कल क्लास इसी से स्टार्ट होगी गेरल में है क्या भाई मेरे को नहीं पता है आप दूर के लाएंगे ठीक है अब गूगल किया क्या अरे बोलिये भाई नहीं मैं नाम से ऐसे काली कट वो कुली कट हुए गए रहे कुछ नहीं I don't think it is in Kerala बट स्टिल ठीक है चलिये वर्ड हुर्टी कल्चर इस डिराइब फ्रॉम लेटिन वर्ड ठीक है बिल्कुल सही है चलिये आगे बटते कोकॉनट डवलप्मेंट बोर्ड ओफ इंडिया मिनिस्ट्री अगरी कल्चर विल्कुल ठीक है नैशनल होटी कल्चर बोर्ड ओफ इंडिया इस सिचुएटेड आट विल्कॉअ कहां पर आता है हरिया आटा टीक है हरिया ना टीक है टी बौड ओफ इंडिया इस सिचुएट अट अटु अ पोलकाता अकोला कहां पर है अजय को, मेरा.. है यहे हैंट फ्रॉदूइश अंत्र फरिश्टेश लग। फंचेश्ट कितन थे थ रहे य sub इंचेश्ट करूड अंद्र डॉज फ्डheen थेधर कितना था खनेश्ट फरेषक लेचेश्ट्सर परसेंटर अग्योस्ट आपितम्पर्देश्टरतेश्र इस ठीक है? C-I-S-T-H लगनाउ लगनाउ बलकुल लगनाचिन्ल वी बूद इस लोड़ इस लोड़ आध देली देली ठीक है total horticultural production for 2021 329.1 339.1 है तो आज के लिए तो लास में किसी को कोई डाउट नहीं है क्लास ठीक जा रहे हैं अच्छा नई स्टूडेंट्स हैं कोई कोई भी तो क्लास क्लास आपके लिए सही गई है कोई प्रॉब्लम है कोई डाउट ने आपको नो मैं नो मैं